नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि थायराइड से संबंधित जो प्रॉब्लम है उसके अंदर योगिक चिकित्सा किस तरह से लाभदायक है और थायराइड की जो प्रॉब्लम है उसको योग के माध्यम से हम कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, थायराइड जो ग्रंथि है वह हमारे कंठ में मौजूद होती है, स्वर यंत्र के दोनों साइड में वह तितलीनुमा आकृति में यहाँ पर होती है और इस ग्रंथि से थायरॉक्सिन हार्मोन और पैराथायरॉक्सिन हार्मोन रिलीज होता है। जब यह ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन कम या अधिक मात्रा में रिलीज करती है, उसकी वजह से हमें शारीरिक बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, जब यह थायरॉक्सिन हार्मोन का अधिक मात्रा में रिलीज़ करती है तो हमारे शरीर का जो वज़न है वो घटते जाता है। बहुत अधिक मात्रा में बहुत ही जल्दी शरीर का वज़न घटता है, शरीर कमज़ोर होने लग जाता है और साथ ही साथ हमारा मेटाबॉलिज्म बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। इसकी वजह से हमारी जो ऊर्जा है उसकी बहुत ज़्यादा खपत होती है और शरीर पतला हो जाता है। और दोस्तों, जब यह ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन कम मात्रा में रिलीज़ करती है या धीरे धीरे रिलीज़ करना बंद कर देती है, इसकी वजह से हमारा शरीर का वजन बहुत ही जल्दी, बहुत ही कम खाना खाते हैं फिर भी बहुत अधिक मात्रा में वजन बढ़ता है और बहुत ही जल्दी बढ़ जाता है और शरीर में सुस्तता रहती है, थकावट रहती है और शरीर में जो रिकवरी है वो वो भी नहीं हो पाती है। जब भी हमें कोई चोट लग जाती है उसकी भी रिकवरी नहीं हो पाती है, ऐसी कंडीशन हो जाती है। तो दोस्तों, इन दोनों ही समस्याओं को हम योगिक चिकित्सा के माध्यम से पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम देखते हैं कि वो कौन कौन से अभ्यास हैं योग के अंदर, कौन कौन से आसन, प्राणायाम और अन्य मुद्रा और बंध के अभ्यास हैं जिनके माध्यम से हम थायराइड को धीरे धीरे अभ्यास करते हुए ठीक कर सकते हैं। तो उन अभ्यास को हम करेंगे, देखिए किस प्रकार करते हैं। तो दोस्तों, अब हम योगिक अभ्यास शुरू करते हैं, जिसके अंदर सबसे पहले हम ग्रीवा शक्ति विकासक का अभ्यास करेंगे, जिससे हमारी थायराइड ग्रंथि की मसाज होगी और इसमें ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा, जिससे यह धीरे धीरे निरोग होने लगेगी। तो पहले हम सीधे खड़े हो जाएंगे, दोनों पैर पास में रखें, कमर गर्दन सीधी रखें, नेक अप डाउन करेंगे, सांस भरते हुए गर्दन को ऊपर ले जाएं, सांस छोड़ते हुए नीचे ले जाएं, फिर सांस भरते हुए ऊपर, सांस छोड़ते हुए नीचे। इस तरह से दस राउंड करने के बाद लेफ्ट और राइट में स्ट्रेच करेंगे। सांस भरें, सांस छोड़ते हुए राइट साइड में, फिर सांस भरते हुए सेंटर, सांस छोड़ते हुए लेफ्ट साइड। इस तरह से दस राउंड करें। थ्री, four, five, six, seven, eight, nine, ten. अब दोस्तों ट्विस्टिंग करेंगे, सांस भरें, सांस छोड़ते हुए राइट साइड भी ट्विस्ट करें, फिर सांस भरते हुए सेंटर, सांस छोड़ते हुए लेफ्ट साइड, इस तरह से दस राउंड करें। Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay. अब दोस्तों सूर्य नमस्कार का अभ्यास करेंगे। इसके लिए मैट के फ्रंट में खड़े हो जाएंगे और सांस भरते हुए दोनों हाथ ऊपर ले जाएंगे, सांस छोड़ते हुए नमस्कार, फिर सांस भरते हुए पीछे झुकें, सांस छोड़ते हुए इस तरह से सामने की तरफ पाद हस्तासन करें, फिर सांस भरते हुए अश्व संचालन, सांस छोड़ते हुए पर्वतासन, सांस को होल्ड रखें, अष्टांग प्रणिपातासन, सांस भरते हुए भुजंगासन, सांस छोड़ते हुए माउंटेन पोज पर्वतासन, फिर सांस भरते हुए अश्व संचालन, फिर सांस छोड़ते हुए पाद हस्तासन, फिर सांस भरते हुए हस्तोत्थान और नमस्कार। इस तरह से दोस्तों सूर्य नमस्कार का अभ्यास करें। इसके कम से कम दस राउंड करें और अपनी क्षमता के अनुसार भी आप कर सकते हैं, कम राउंड भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसे आपकी अपनी शक्ति हो। ज़्यादा थकान नहीं आनी चाहिए। लेकिन जिनका वेट बढ़ा हुआ है, जिनका थायरॉक्सिन हार्मोन कम रिलीज होता है और जिनका वेट बढ़ गया है, वो थोड़ा अभ्यास ज़्यादा करें, बीस से तीस राउंड कर सकते हैं, और जो पतले हैं वो पाँच से दस राउंड ही करें। अब दोस्तों हम कुछ आसन हैं उनका अभ्यास करेंगे, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण जो आसन है वह है सर्वांगासन। दोस्तों सर्वांगासन के लिए हम सीधे लेट जाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले सीधे लेट जाएं।
इस तरह से। अब अपने दोनों पैर सांस भरते हुए ऊपर उठाएंगे, 90 डिग्री लेकर आएं, फिर थोड़ा सा और पीछे की तरफ लेके जाएं
हलासन में, और इस तरह से हाथों का सहारा दें और फिर दोनों पैरों को सीधा ऊपर उठा लें, बिल्कुल सीधा करेंगे। इसी के अंदर पद्म सर्वांगासन करेंगे। इस तरह से पद्मासन लगाना है और फिर दोनों पैरों को इस तरह से सीधा करना है। कुछ देर इसमें रुके रहें। फिर दोस्तों वापस पैर पीछे ले जाएं और धीरे से वापस आ जाएं।
थोड़ी देर रिलैक्स करें। दोस्तों सर्वांगासन के बाद मत्स्यासन करें। मत्स्यासन किस तरह से करते हैं देखिए, पहले इस तरह से पद्मासन लगाएं। पद्मासन लगाने के बाद अपनी गर्दन को
इस तरह से पीछे की तरफ करें और हाथों को इस तरह से रखें। अपने अंगूठे को पकड़ के कोहनियाँ नीचे की तरफ टच करें। फिर आराम से वापस
सीधे हो जाएं, पैरों को सीधा करें। मत्स्यासन करने के बाद हम पासनी मुद्रा का अभ्यास करेंगे। देखिए किस तरह से करते हैं। जिस प्रकार हम हलासन करेंगे उसी तरह से इस मुद्रा का अभ्यास होता है। देखिए, सांस भरते हुए दोनों हाथ दोनों पैरों को ऊपर उठाएंगे,
पीछे ले कर जाएं और फिर इस तरह से पकड़ लें। फिर दोस्तों वापस
पैर लेकर आएं सीधे नीचे की तरफ।
और बॉडी को ढीला छोड़ दें। कुछ देर शवासन करें। अब दोस्तों हम विपरीत करणी मुद्रा करेंगे। देखिए किस तरह से करते हैं। इसको भी इसी प्रकार करते हैं।
दोनों पैर पीछे लेकर जाएं और इसमें पैरों को थोड़ा नीचे की तरफ इस तरह से हिप्स को थोड़ा नीचे रखते हैं, ज़्यादा सीधा नहीं करते हैं और पैरों को इस तरह से मोड़ के रखते हैं, सर्वांगासन की तरह नहीं रखते हैं। इसको विपरीत करणी मुद्रा बोलते हैं। आपकी दृष्टि अंगूठे के ऊपर रहेगी और इसमें होल्ड करना है। कुछ देर इसमें होल्ड करें, फिर धीरे धीरे पैरों को पीछे की तरफ लेकर जाएं, हाथों को नीचे और आराम से वापस दोनों पैर नीचे लेकर आ जाएं।
अब कुछ बैठने वाले अभ्यास करेंगे दोस्तों। धीरे से बैठ जाएं। दोस्तों अब बैठने वाले जो आसन हैं उनका अभ्यास करेंगे। तो देखिए कौन-कौन से आसन हैं। सबसे पहले हम घुटनों के बल पर खड़े हो जाएंगे। इस तरह से देखिए दोस्तों, घुटनों के बल पर खड़े हो जाएं। अब हम करेंगे उष्ट्रासन। देखिए दोस्तों किस तरह से करना है। सांस भरते हुए एक हाथ को पीछे की तरफ लेकर जाएं, फिर दूसरे हाथ को ट्विस्ट करें, टर्न करते हुए पीछे लेकर जाएं और पीछे झुकते हुए
इस तरह से होल्ड करें। गर्दन को नीचे ड्रॉप कर दें, सांस भरते रहें, छोड़ते रहें।
वापस धीरे धीरे हाथों को घुमाते हुए वज्रासन में बैठ जाएंगे। अब हम सुप्त वज्रासन का अभ्यास करेंगे दोस्तों। इसके लिए इसी तरह मुद्रा में बैठ जाएं, दोनों एड़ियां बाहर निकली हुई, अंगूठे मिले हुए रहेंगे और हाथों की सहायता से पीछे की तरफ इस तरह से कोहनी को रखें और
गर्दन को पीछे इस तरह से टच करें और इस तरह से दोनों हाथों को थाई के ऊपर रख दें। कुछ देर इस मुद्रा में रुकें।
अब दोस्तों धीरे धीरे दोनों हाथ वापस नीचे रखें, इस तरह से पकड़ें और
धीरे से ऊपर आ जाएं।
अब हम योग मुद्रा का अभ्यास करेंगे। तो दोस्तों योग मुद्रा के लिए अपने लेफ्ट हैंड की मुट्ठी बनाएं और राइट हैंड से इसको इस तरह से पकड़ेंगे और पूरे हाथों को सीधा रखते हुए इस तरह से सीधा रखेंगे, कमर को सीधा रखेंगे, सांस भरेंगे, सांस छोड़ते हुए सामने देखते हुए
इस तरह से गर्दन को नीचे की तरफ झुका लेंगे। कुछ देर इसी मुद्रा में रुकें, सांस लेते रहें, छोड़ते रहें, फिर सांस भरते हुए ऊपर आएं,
रिलैक्स। अब दोस्तों सिंहासन करेंगे। देखिए किस प्रकार करना है।
आप अपने दोनों पैरों के घुटनों को इस तरह से खोल दें बाहर की तरफ,
दोनों हाथों को इस तरह से रखें थोड़ा आगे की तरफ और कमर को सीधा रखें, सांस भरें, जीभ को बाहर निकालकर शेर के समान, सिंह के समान आवाज निकालेंगे। देखिए किस तरह से करना है। चेस्ट को पूरा ओपन रखेंगे। इस तरह से दोस्तों सिंहासन का अभ्यास करें, जिससे आपकी थायराइड की ग्रंथि स्टिमुलेट होगी और उसके अंदर जो अनियमितता है हार्मोन सिक्रेट करने की, वह सम अवस्था में आएगी, नॉर्मलाइज होगी और आपका थायराइड जो भी बढ़ा हुआ है या घटा हुआ है वो नॉर्मल हो जाएगा। अब हम दोस्तों कुछ
प्राणायाम का अभ्यास करेंगे।
तो उसके लिए आप किसी भी आरामदायक आसन में बैठ जाएंगे। कमर गर्दन को सीधा रखते हुए किसी भी आसन में बैठ जाएं, सुखासन, पद्मासन, स्वस्तिकासन, वज्रासन, या आपको घुटनों में कुछ प्रॉब्लम है तो आप चेयर के ऊपर भी बैठ सकते हैं, दीवार का सहारा लेकर भी बैठ सकते हैं। बिल्कुल सम अवस्था में बैठें। फिर हम प्राणायाम का अभ्यास शुरू करेंगे।
दोस्तों, अब हम कुछ प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। इसके लिए किसी भी आसन में बैठ जाएं और सबसे पहले हम ujjayi pranayama का अभ्यास करेंगे। थायराइड ग्रंथि की प्रॉब्लम जो होती है उसको सम करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए ujjayi pranayama बहुत ही शक्तिशाली प्रभावशाली प्राणायाम है। तो दोस्तों देखिए किस प्रकार से ujjayi pranayama करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम गले को थोड़ा सिकोड़ लेते हैं और घर्षण के साथ सांस को अंदर भरते हैं। फिर थोड़ी देर के लिए जालंधर बंद लगा के होल्ड करेंगे और लेफ्ट साइड से सांस को बाहर निकाल देंगे। किस प्रकार करते हैं देखिए, सांस भरेंगे पहले, एक बार फिर करेंगे। दोस्तों इस प्रकार पाँच से दस बार आप ujjayi pranayama का अभ्यास करें। इसके बाद दोस्तों अनुलोम विलोम का अभ्यास करेंगे। इसके बाद आप अनुलोम विलोम या नाड़ी शोधन दोनों में से कोई भी अभ्यास कर सकते हैं। अनुलोम विलोम के अंदर हम श्वास को तेज या धीमी गति से ले सकते हैं, लेकिन नाड़ी शोधन के अंदर बहुत ही धीमी गति से बहुत ही दीर्घ सूक्ष्म श्वास अंदर लेनी होती है और छोड़ते समय भी बहुत ही धीरे धीरे छोड़ते हैं, तो वह नाड़ी शोधन होता है। तो सबसे पहले हम अनुलोम विलोम का अभ्यास करते हैं, फिर आपको नाड़ी शोधन का अभ्यास भी मैं बताऊंगा। दोस्तों इसके लिए अपने दाएं हाथ की इस प्रकार मुद्रा बनाएं, इसे प्रणव मुद्रा बोलते हैं। पहली दो उंगलियों को इस तरह से मोड़ें और अपने राइट नोस्ट्रिल को क्लोज करें, लेफ्ट से सांस को अंदर भरेंगे, लेफ्ट को बंद करें और राइट से बाहर छोड़ें सांस, फिर राइट से वापस अंदर भरे सांस और लेफ्ट से बाहर छोड़ें, वापस लेफ्ट से भरें।
राइट से बाहर छोड़ें, राइट से फिर सांस भरें, लेफ्ट से बाहर छोड़ें। इस तरह से दोस्तों आप पाँच से दस मिनट अनुलोम विलोम का अभ्यास करें। अब दोस्तों मैं आपको नाड़ी शोधन का अभ्यास बताता हूं किस प्रकार करना है। उसी तरीके से आप राइट नोस्ट्रिल को बंद करेंगे जैसे अनुलोम विलोम में किया था। फिर बहुत ही धीमी गति से लेफ्ट नोस्ट्रिल से सांस को अंदर भरेंगे, राइट से बाहर छोड़ेंगे, राइट से वापस भरें, लेफ्ट से बाहर छोड़ें। दोस्तों इस प्रकार नाड़ी शोधन का जो अभ्यास होता है उसके अंदर सांस की गति भी धीमी होती है और साथ में सांस की आवाज़ भी नहीं आती है बिल्कुल भी, और बहुत ही सादगी से, सौम्यता से, इस सहजता से इस प्राणायाम को करना है, जिससे हमारी बहत्तर हज़ार जो नाड़ियाँ हैं वो शुद्ध होगी और हमारे जो अंदर के फंक्शन हैं वो बहुत अच्छी तरीके से काम करेंगे। अब दोस्तों अगला अभ्यास भस्त्रिका प्राणायाम है। दोस्तों भस्त्रिका प्राणायाम करने के लिए इस तरह से आप दोनों हाथों को लेकर आएँ चेस्ट के पास, कंधे के पास, मुट्ठी बंद करें, सांस भरते हुए दोनों हाथों को ऊपर लेके जाएं, सांस छोड़ते हुए नीचे। इसको तेजी के साथ भी कर सकते हैं। भस्त्रिका का जो अभ्यास होता है वह उन लोगों को करना चाहिए जिसके अंदर मोटापा बढ़ा हुआ है या जिनका थायराइड कम बनता है और इसकी वजह से उनका मेटाबॉलिज्म लो हो गया है, तो उनको भस्त्रिका का अभ्यास करना है। जिनका मेटाबॉलिज्म हाई है और जिनके अंदर जो थायरॉक्सिन हार्मोन है, थायराइड जो ग्रंथि है वो बढ़ा हुआ है, तो उनको इसका अभ्यास नहीं करना है। दोस्तों जिनके अंदर थायराइड कम मात्रा में बनता है तो उनके लिए यह अभ्यास है भस्त्रिका का अभ्यास। तो शुरू करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम।
इस तरह से आप भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास करें। दोस्तों, अब मैं आपको दो ऐसे प्राणायाम बताता हूँ जो जिनका मेटाबॉलिज्म बढ़ा हुआ है और जिनके अंदर थायरॉक्सिन हार्मोन भी बढ़ा हुआ है, थायराइड ग्रंथि बढ़ी हुई है या ज़्यादा हार्मोन रिलीज़ करती है, उन लोगों को जो कि कमज़ोर हैं, पतले हैं इस थायराइड की प्रॉब्लम की वजह से, उनको शीतली और शीतकारी प्राणायाम करना चाहिए। शीतली और शीतकारी प्राणायाम करने से उनकी जो मेटाबॉलिज्म जो बढ़ा हुआ है या इस ग्रंथि के अंदर जो अति संवेदनशीलता के कारण ये ज़्यादा से ज़्यादा हार्मोन को रिलीज़ करती है, इसलिए इन प्राणायाम के माध्यम से यह धीरे धीरे रिलीज़ कम करेगी और हार्मोन रिलीज़ करने की प्रवृत्ति है वह संतुलित हो जाएगी, सम हो जाएगी। तो दोस्तों, देखते हैं किस प्रकार शीतली प्राणायाम करते हैं। सबसे पहले आप अपनी जीभ को पाइपनुमा आकृति में बनाएं, देखिए इस तरीके से, और इस तरह से बना के फिर इसमें से सांस को खींचना है अंदर। पूरा सांस खींचने के बाद कुछ देर रोकें या ना भी रोकें तो लेफ्ट साइड से सांस को बाहर छोड़ देंगे। देखिए किस प्रकार करना है। फिर से देखिए, इस तरह से पाँच से दस बार आप शीतली प्राणायाम का अभ्यास करें। अब हम शीतकारी प्राणायाम करेंगे। इसके लिए अपने दांतों के जबड़े को ऊपर नीचे मिलाकर फिर दांतों के बीच में से जो स्पेस होता है उसके अंदर से सांस को अंदर भरेंगे और फिर सेम जैसे हमने शीतली में श्वास को लेफ्ट साइड से बाहर छोड़ा था उसी तरीके से छोड़ देंगे। तो देखिए किस प्रकार करना है। दोस्तों, इस प्रकार शीतकारी प्राणायाम करें जिससे आपके जो हार्मोन बढ़ा हुआ है, थायराइड की जो प्रॉब्लम है वो बढ़ी हुई है, तो वो भी नॉर्मलाइज होगी और आप स्वस्थ हो जाएंगे। अब दोस्तों, मैं कुछ प्राणायाम आपको बताता हूँ जिनको बंद के साथ किया जाता है। जैसे अभ्यंतर कुंभक प्राणायाम जो होता है उसके अंदर हम जालंधर बंद लगाते हैं। देखिए अभ्यंतर कुंभक कैसे करना है। सांस भरेंगे पूरा, सांस भरने के बाद जालंधर बंद लगाएंगे।
इसके अंदर हम गले को इस तरह से ठुड्डी को नीचे झुका के यहाँ से ब्लॉक करते हैं, जिससे हमारी जो नाड़ियाँ मस्तिष्क की तरफ जाती हैं और यहाँ पर इसका जो स्टिमुलेशन होता है, नाड़ियों के अंदर जो ब्लड है वो थोड़ी देर के लिए रुक जाता है, प्रेशराइज हो जाता है और फिर प्योर ब्लड जो है वो हमारे थायराइड ग्रंथि में भी पहुंचता है और मस्तिष्क की तरफ भी जाता है, जिससे हमारी जो थायराइड ग्रंथि है वह ठीक होती है। अब दोस्तों, मैं अगला जो अभ्यास बता रहा हूँ वह है महाबंध। महाबंध का अभ्यास करने के लिए श्वास को पूरा अंदर खींचेंगे, फिर सांस को पूरा बाहर छोड़ देंगे, फिर मूल बंध, उड्डियान बंध और जालंधर बंध, तीनों बंध एक साथ लगाएंगे तो वह महाबंध कहलाता है। त्रिबंध भी कहते हैं, महाबंध भी कहते हैं। इसका अभ्यास किसी अनुभवी योग शिक्षक से ही सीख के आप करें। देखिए किस प्रकार महाबंध का अभ्यास करते हैं। पूरा सांस अंदर भरें, पूरा सांस बाहर छोड़ें, मूल बंध लगाएं, उड्डियान बंध के लिए पेट को अंदर खींचें, दोनों हाथों को इस तरह से रखेंगे घुटनों के ऊपर। फिर बंद को खोलते हुए बिल्कुल सीधे होके सांस अंदर भरें। फिर से करेंगे, पूरा सांस बाहर छोड़ें, मूल बंद, उड्डियान बंद और जालंधर बंद लगाएं। रिलैक्स हो जाएं। इस तरह से दो से तीन बार आप महाबंध का अभ्यास कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जो कुछ योगिक क्रियाएं थी जिनके माध्यम से हम अपनी जो थायराइड ग्रंथि है उसको ठीक कर सकते हैं, चाहे वो थायरॉक्सिन हार्मोन ज़्यादा रिलीज़ करती हैं या कम रिलीज़ करती है, उसकी स्थिति को नॉर्मलाइज करके हम अपने आप को स्वस्थ बना सकते हैं। योग के अभ्यास से बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के यह अभ्यास आप करें प्रतिदिन और आप इसका लाभ उठाएं, स्वस्थ रहें, निरोग रहें। और दोस्तों, थायराइड की जो प्रॉब्लम है उसको ठीक करने के लिए एक जो बहुत ही कारगर उपाय है उसमें है ध्यान का अभ्यास। दोस्तों, प्रतिदिन अगर हम 20 से 30 मिनट या एक घंटा ध्यान का अभ्यास करते हैं, कम से कम आप 20 मिनट का अभ्यास तो ज़रूर करें, जिससे आपकी इंटरनल जो सिस्टम है, मेंटली जो आपकी सारी क्रियाएं हैं वो बहुत ही व्यवस्थित हो जाएगी। क्योंकि हमारी जो पिट्यूटरी ग्लैंड होती है उसी से हमारी सारी चयापचय जो क्रियाएं हैं, मेटाबॉलिज्म की जो क्रियाएं हैं वो नियंत्रित होती है। और जब हम मेडिटेशन करते हैं तो हमारे सारे हार्मोन बैलेंस हो जाते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड अच्छे से काम कर पाती है, मस्तिष्क अच्छे से व्यवस्थित हो जाता है, जिससे थायराइड की जो ग्रंथि है उसको भी सही तरीके से काम करने का एक सिग्नल मिलता है और वह भी निरोग हो जाती है। इसलिए दोस्तों, आप 20 मिनट 30 मिनट का ध्यान का अभ्यास ज़रूर करें, जिससे आपको थायराइड की जो प्रॉब्लम है उससे राहत मिलेगी और इसको ठीक करने में जल्दी सहायता मिलेगी। तो दोस्तों, इस तरह से आप योगिक अभ्यास करें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।